दोस्तों ये है मेरे पास रॉक लाइट का हेयर ड्रायर और इसको मैंने ऑनलाइन खरीदा है कुछ तीन सौ के आसपास। इस वाले वीडियो में हम बेसिकली ये डिस्कस करेंगे कि आपको ये बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए और ये वाला हेयर ड्रायर किन लोगों को टारगेट करता है। सबसे पहले आप लोग इसकी बिल्ड देख लीजिए, कंप्लीट प्लास्टिक की मिल जाएगी। एक स्विच है रेड कलर का, वो भी प्लास्टिक का है। लेकिन ये चीज़ मुझे इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी कि यहाँ पे जो हैंडल है वो एडजस्टेबल है। आप लोग कुछ इस तरीक़ों से इस तरीक़ों से आप लोग उसको एडजस्ट कर सकते हैं। और अंदर के साइड आप लोग देखिए एक छोटा सा फैन देखने को देखने को मिल जाता है जो कि एक तरह का ब्लोअर का काम करता है, जो कि पीछे से हवा लेगा और आगे की तरफ फेंकता है। प्लस यहाँ पे फ्रंट साइड में आप लोग देख लीजिए आपको कुछ स्प्रिंग्स भी देखने को मिल जाती हैं। लेकिन मुझे एक चीज़ मुझे काफ़ी बढ़िया लगी कि यहाँ पे फ्रंट साइड पे आपको ब्लैक कलर की प्लास्टिक देखने को मिल जाती है। ये बेसिकली एक यहाँ पे एक तरह का कवरेज है जो कि एक्सीडेंटली मतलब कोई फिंगर हमारी उसके अंदर ना चली जाए तो उसको यहाँ पे प्रोटेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पे जो बिल्ड है वो इसकी काफ़ी बढ़िया है। वायर की लेंथ की बात करें तो वो मुझे थोड़ी सी छोटी लगी, लेंथ आप लोग खुद ही देख सकते हैं, मतलब थोड़ी सी और ज़्यादा होनी चाहिए थी। इसके बाद अगर यहाँ पे ओवरऑल अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे काफ़ी सही लगी। अगर यहाँ पे इसके वर्किंग की बात करें तो फिर ये वन थाउजेंड what पे वर्क करता है। प्लस यहाँ पे जो स्विच है इसमें आपको यहाँ पे तीन एडजस्टमेंट जो पॉइंट है वो देखने को मिल जाते हैं एयर फ्लो के। जैसे कि ज़ीरो पे ये हेयर ड्राई काम नहीं करता है, वन लेवल पे हल्की हल्की गर्म जो हवा है वो मिलती है और टू लेवल पे हमको काफ़ी तेज़ और काफ़ी ज़्यादा गर्म हमको हवा देखने को मिल जाती है। लेकिन मुझे एक इसका डिसएडवांटेज ये लगा कि इसमें कोई भी कोल्ड एयर का फीचर नहीं है, मतलब डायरेक्ट हमको इसमें गर्म हवा ही देखने को मिलेगी, तो कोल्ड एयर का फीचर होना चाहिए था। और मैं अगर इसके वर्किंग की बात करूँ तो वर्किंग तो इसका काफ़ी बढ़िया है, ये काफ़ी मतलब आ, क्या कहते हैं मतलब ठीक है, प्रोडक्ट अच्छा काम कर रहा है। लेकिन आप लोग इसको ज़्यादा देर तक की यूज़ नहीं कर सकते। मतलब मैं कहूँ तो ये पर्सनल यूज़ के लिए, अगर दो आदमी एक साथ यूज़ करना चाहते हैं तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर आप लोग इसको दो या ढाई मिनट से ज़्यादा यूज़ करेंगे तो इसका जो ऊपर का जो मटीरियल है, बेसिकली जो फ्रंट साइड का जो मटीरियल है वो बहुत ज़्यादा हीट कर जाता है। तो फिर आपको दो ढाई मिनट के बाद थोड़ा सा बंद करना पड़ेगा, आधा मिनट बंद करिए फिर उसके बाद यूज़ कीजिए। तो कुछ इस तरीक़ों से यहाँ पे इसकी वर्किंग है। तो फिर जो टारगेट ऑडियंस है वो एक यहाँ पे पर्सनल यूज़ के लिए तो ही आप लोग इसको लीजिएगा। और यहाँ पे आ, अब मैं एक बेसिकली आपके साथ एक जुगाड़ू मेथड भी शेयर करने वाला हूँ कि आप लोग इसको यहाँ पे एक तरह का मतलब ब्लोअर के भी उस पर भी आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। मतलब स्पेशली ये जो सीज़न चल रहा है विंटर का, तो फिर थोड़ा बहुत अगर हाथ वाथ थोड़े गर्म करने हो तो कर सकते हैं। लेकिन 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 याद रखिएगा सिर्फ दो से ढाई मिनट ही खाली इसको यूज़ कीजिएगा, उसके ऊपर थोड़ा सा रेस्ट दीजिएगा, फिर इसके बाद दोबारा से यूज़ कीजिएगा। तो अगर यहाँ पे कंक्लूजन की बात की जाए तो ओवरऑल यहाँ पे प्राइस रेंज के हिसाब से ये प्रोडक्ट मुझे डिसेंट लगा। और अगर आपको ये प्रोडक्ट तीन सौ के आसपास मिल जाता है, वैसे मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो फिर मतलब इसकी वर्किंग भी अच्छी है। प्लस यहाँ पे जो डिजाइन है, जैसे कि आपको उसमें डुअल कलर की डिजाइन देखने को मिल जाता है, तो बस आपको थोड़ा सा रुक रुक के खाली यूज करना होगा, जैसे कि दो ढाई मिनट के बाद थोड़ा सा रोक दीजिएगा इसको। और प्लस यहाँ पे एक कोल्ड एयर वाला जो फीचर है वो मिसिंग है। तो I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आएगा, तो वीडियो को एक लाइक जो कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।